नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Life Preparation पे बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Ankit Astro और रियल लाइफ एग्जांपल लेके आया हूं दोस्तों, एकदम फ्रेश, एकदम ताजा, एकदम नया। दोस्तों आप सब लोगों ने जो प्रश्न पूछा है उनमें से दो प्रश्न बहुत कॉमन रहते हैं, जॉब को लेकर, लव लाइफ को लेकर, और वो कौन सी लाइनें हैं जो व्यक्ति को देख के उसके मल्टीपल Relationship मतलब अफेयर्स वगैरह देख के हम जान सकते हैं अपने या दूसरे के हाथ में, और वो कौन सी लाइनें होती हैं जो व्यक्ति को उसके लव स्टेटस को लेकर, लव लाइफ को लेकर बहुत ही स्ट्रांग बनाती हैं। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और आप सबकी डिमांड पे ही आई है, तो आप लोगों को अच्छी भी लगेगी। दोस्तों सबसे पहले हम अगर देखें को इस हैंड का एनालिसिस करते हैं, इनकी Relationship काफी ज्यादा अच्छी है and the second one is that इनकी Relationship अच्छी नहीं है, एक से ज्यादा Relationship है। चलिए फर्स्ट हैंड में देखते हैं। अगर हम फर्स्ट हैंड को एनालिसिस करें, सबसे पहले हम लोग एनालिसिस हमेशा दोस्तों उंगलियों से करना शुरू करते हैं। तो उंगलियों से आप देखेंगे लॉन्ग फिंगर एयर एलिमेंट को शो करती है, व्यक्ति के स्वतंत्र स्वभाव को, एक इंडिपेंडेंट नेचर को दर्शाती हैं, और इनका हाथ भी एयर एलिमेंट टाइप का, कुछ फायरी नेचर भी कहीं ना कहीं आपको देखने मिलता है। अगर फिंगर टिप्स की बात करो तो फिंगर टिप्स काफी लंबी उंगलियां देखने को मिली। फेलेंजेस पे आप देखेंगे वर्टिकल लाइनें हैं, वर्टिकल लाइनें हमेशा शो करती हैं द लेवल ऑफ एनर्जी बहुत ही अच्छी है, मतलब एक फ्लो ऑफ एनर्जी जो हमको दर्शाती है कि हमारे अंदर ऊर्जा का स्तर कितना है, हम काम करने में कितने फ्रेंडली, लोगों के साथ बिहेव कैसा करते हैं, ये सब व्यक्ति का काफी अच्छा एक फ्रेंडली नेचर, एक दोस्ताना स्वभाव दिखाती है। अगर यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन आ जाए, क्षैतिज लाइनें आ जाए, तो कहीं ना कहीं उस पर्टिकुलर ग्रह, उस पर्टिकुलर उंगली से, जैसे मान लीजिए आपकी गुरु उंगली में आपकी क्षैतिज रेखा कोई हॉरिजॉन्टल लाइनें आ जाए, दैट मीन्स कि आपका Relationship किसी ना किसी से खराब ही रहेगा, मतभेद बने रहते हैं। शनि में आपको मेटेरियलिस्टिक चीजें, मकान, आपकी सुख सुविधाएं से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम हो सकती है उसको अर्जित करने में। ऐसे सूर्य में क्रिएटिविटी, आर्टिस्टिक फील्ड जो में होते हैं उनमें प्रॉब्लम हो सकती है। बुध कम्युनिकेशन स्किल्स में प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप अगर देखेंगे बुध पर्वत पे अच्छी वर्टिकल लाइन है, दैट मीन्स कि इनकी मैरिड लाइफ, क्योंकि यहाँ पे विवाह रेखा आपकी बनती है जिसे यूनियन लाइन भी कहते हैं, दो दो लोगों का यूनियन। यहाँ पे ये मतलब नहीं है दोस्तों, कई लोग मुझसे पढ़ते हैं यहाँ पे मेरे दो लाइन है, तीन लाइन है, दैट इज नॉट मीन, मैं कितनी बार बताऊं आप लोगों को, दो तीन लाइनों का मतलब ये नहीं होता कि दो या तीन शादियां होंगी, इसका बिल्कुल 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 भी मतलब नहीं। ये बस यूनियन है, ये अब लेवल ऑफ आपके अंदर लव का स्टेटस क्या है और गहराई कितनी है, वो बस उस चीज को दिखाती है। इसके अतिरिक्त दोस्तों अगर हम आ जाते हैं मरकरी माउंट पे, मरकरी माउंट पे हम पाते हैं मरकरी माउंट यहाँ पे वेल डेवलप है। मरकरी माउंट हम लोगों के अंदर तंत्रिका तंत्र को, हमारे ब्रेन को, हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स को हम कैसे तुरंत तत्क्षण जैसे बिहेव करते हैं, वो दिखाता है। तो यहाँ पे आप अच्छा कम्युनिकेशन स्किल इस बंदे में पाएंगे, क्योंकि आप वेल डेवलप मरकरी माउंट पाएंगे, उठा हुआ पर्वत है और इनके गुरु पर्वत पे क्रॉस है। अगर हम दूसरे हैंड की तरफ देखें, कहीं ना कहीं आप इस यहाँ देख पा रहे हैं, यहाँ पे वर्टिकल लाइनें तो है काफी जगह पे, लेकिन हॉरिजॉन्टल लाइनें भी शो कर रही है। और यहाँ पे बुध पर्वत पे लैक ऑफ कम्युनिकेशन दिखाता है। Relationship में कम्युनिकेशन करना बेहद जरूरी है। अगर हम वापस इस हैंड पे आते हैं, एक्स का निशान हमेशा ही सब जगह पे अच्छा नहीं माना जाता, लेकिन गुरु पर्वत पे बेहद शुभ माना जाता है। तो ये व्यक्ति को इस चीज में प्रॉब्लम नहीं हुई कभी भी Relationship को लेकर, और व्यक्ति के पास धन भी अच्छा आता है। तो अगर हम वीनस माउंट की तरफ देखें, आपकी Relationship कैसी होगी आप लोगों के साथ, जैसे कोई पुरुष है तो उसके स्त्री के साथ कैसे संबंध है, इसके विषय में अगर जानना हो तो शुक्र पर्वत देखना बहुत ही जरूरी है। शुक्र पर्वत पे आपको देखेंगे वर्टिकल लाइन है, इट्स वेरी वेरी गुड. व्यक्ति के अच्छे फ्लो ऑफ एनर्जी को, शुक्र की अच्छी ऊर्जा को दर्शाने वाली होती है। ये उठा हुआ है। यहाँ पे केतु माउंट पे आपको फिश सिंबल देखने को मिलेगा, दैट इज वेरी गुड. ये देखिए, अब ये जो फिश सिंबल होता है व्यक्ति को कहीं ना कहीं Spirituality की तरफ, क्योंकि केतु जो है हमारे अध्यात्म के कारक होते हैं, व्यक्ति कहीं ना कहीं स्पिरिचुअल पाथ पे कितना आगे बढ़ पा रहा है वो केतु के द्वारा ही देखते हैं। मार्स भी उठा हुआ है जो व्यक्ति के अंदर लीडरशिप क्वालिटी और कहीं ना कहीं मैनेजमेंट स्किल्स अच्छा देता है। अगर हम दूसरे हैंड की ओर एनालिसिस करना शुरू करते हैं तो सबसे पहले आप हैंड, अब जो हार्ड लाइन है, हृदय रेखा है, उसमें भी प्रॉब्लम पाएंगे। क्यों? क्योंकि ये दो पार्ट में डिवाइड है, दैट इज वेरी गुड, लेकिन आपकी एक जो शाखा है वो नीचे की ओर मंगल की तरफ जा रहा है, जो कहीं ना कहीं एंगर को रिप्रेजेंट करती है, लैक ऑफ इमोशंस को दर्शाती है, जो कहीं ना कहीं किसी बात को लेकर एकदम चिढ़ जाना, गुस्सा हो जाना, तो कहीं ना कहीं ये मैरिड लाइफ के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। अगर हम गुरु पर्वत पे बात करें तो उस व्यक्ति ने धन काफी कमाया है, तो आप यहाँ पे देखेंगे तो फिश का सिंबल आपको देखने को मिलता है, तो गुड अमाउंट ऑफ मनी इनके पास आया क्योंकि यहाँ पे फिश सिंबल है। अगर हम और आगे इनकी लव लाइफ और ब्रेकअप की बात करें तो इनके मस्तिष्क रेखा में देखिए द्वीप बनना है, दैट इज वेरी नॉट, इनकी थर्टी वन एज है इस समय और ट्वेंटी एट जब एज थी तो इनका ऐसी चीजें हुई, और यहाँ पे द्वीप बनना उस पर्टिकुलर एज में इनको प्रॉब्लम हुई। और यहाँ पे कई सारी स्ट्रेस लाइनें आपको देखने मिलती हैं। अगर कोई रेखा आप में नहीं है, दैट इज नॉट मीन, दोस्तों मैंने बताया है कि इसका मतलब ये नहीं कि कुछ गलत है, रेखा हो के गड़बड़ हो जाना तब ज्यादा दिक्कत है। अगर कोई रेखा नहीं है तो आप अपना सोचेंगे, कर्म करेंगे तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे तीन चार महीने के बाद वो रेखा उत्पन्न हो गई। तो रेखाएं बनती बिगड़ती रहती हैं अपने हमारे कर्मों के अकॉर्डिंग। अगर हम यहाँ पे शुक्र पर्वत देखें तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइनें बहुत हैं, ये दर्शाती हैं कि व्यक्ति के अंदर लस्ट, कामुकता की मात्रा काफी ज्यादा है, तो इसका कहीं ना कहीं मैरिड लाइफ को लेकर सामंजस्य ना होना पाना, ये सब सारी दिक्कतें क्रिएट हो जाती हैं। तो अगर हम मून पर्वत को बात करें, यहाँ पे भी आपका क्रॉस अच्छा नहीं माना जाता है। और अगर ग्रिड बनना है तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाता। सबसे बैड साइनों में से एक है ग्रिड बनना, तो ग्रिड बनना अच्छा नहीं होता है। और दोस्तों अगर किसी जगह पे प्रॉब्लम आ रही है तो पर्टिकुलर हम अपने एटीट्यूड को बदल के वो निशान खत्म कर सकते हैं, अपने बिहेवियर को चेंज करके, मेडिटेशन करके। आगे किसी और वीडियो में लोग मिलते हैं किसी और का एनालिसिस करते हुए। अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन पूछना है तो नीचे कमेंट करिए और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। आगे किसी और वीडियो हम लोग मिलते हैं, तब तक अपना ध्यान रखिए, स्टे होम। नमस्कार दोस्तों।